जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कई बार धन की मुश्किलें ज़्यादा परेशान करती है। लोग एक ही तरह से मेहनत तो करते हैं, पर कोई व्यक्ति ज़्यादा सफल हो जाता है, कोई एकदम से नीचे तबके पे ही रह जाता है। आखिर क्यों? ऐसे होने के, ऐसा होने के कारण क्या है? कई बार समझ में नहीं आता। कई बार लगता है जैसे ज़िंदगी एकदम से वीरान हो गई है। कई बार आप सुकून में भी आ जाते हैं, कई बार लगता है सब कुछ बस बहता जा रहा है, आप समझ नहीं पा रहे कि आखिर जीवन में हो क्या रहा है। धन की मुश्किलें हैं कि पीछा ही नहीं छोड़ती। तब ऐसे में आप एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा और ये प्रयोग आपको हर तरह के ग्रहों की स्थिति से बाहर निकालेगा, आपकी कुंडली के बुरे दोषों के प्रभावों से बाहर निकालेगा, आपका जो समय गड़बड़ चल रहा है उस समय को बेहतर कर देगा, समय की चाल को सही कर देगा, क्योंकि ये समय ही सब कुछ करवाता है। कहते हैं ना, समय बुरा है, लेकिन समय को बदला जा सकता है आपकी खुशियों में। तो आज हम आपके साथ जुड़े हैं बस आपके भाग्य को बदलने के लिए महाप्रयोग के बारे में। आपको चाहिए होगा एक हंड्रेड रुपीज़ का नोट, और एक नोट ऐसा जिस पे कुछ भी लिखा ना हो, यानी बिल्कुल क्लीन। नया नोट मिल जाए तो अति उत्तम, मोड़ा हुआ ना हो, लिखा हुआ ना हो, गंदा। अब मान लेते हैं आपको गंदे नोट है मिल रहे हैं, नए नोट नहीं है, तब क्या करेंगे? तब देखिए अभी नोट उतने भी कागज़ के नहीं होते हैं कि वो ख़राब हो जाए, इसलिए उस हंड्रेड रुपीज़ के नोट को आपको लेना है। गंदा भी नोट है वो भी चलेगा, ठीक है। उसको हल्का सा साफ साफ कर लें आप, सर्फ पानी में भी साफ कर सकते हैं, लेकिन हल्का सा, ज़्यादा रगड़िएगा मत उसको। फिर आप उसको सुखा लें क्लिप के सहारे और हल्का सा उसको कड़ा करने के लिए रखें और उसके ऊपर एक सूती कपड़ा रख के उसको प्रेस कर दें, वो बिल्कुल क्लीन कड़क नोट हो जाएगा। अब इस नोट का आप प्रयोग कीजिए, ठीक है। अब इस नोट का प्रयोग आप करेंगे कैसे? ये बिल्कुल एकदम से नया कड़क हो जाएगा नोट जब आप उसको क्लीन कर लेंगे, अगर पुराना भी नोट है तो, लेकिन शर्त यही है कि उसमें कुछ लिखा हुआ नहीं होना चाहिए। अब आपको चाहिए तीन चीज़, चावल, हल्दी और कुमकुम। चावल को पीस कर उसका जो पाउडर है उसको एक दो बूंद पानी में डाल के हल्का सा घोल बना लें। अब हंड्रेड रुपीज़ के नोट को आप अपने पूजा स्थान पर ही बैठ जाइए, उसको रखिए। चावल का जो घोल है पिसा हुआ, उससे आप हंड्रेड रुपीज़ के नोट पर लिखिए श्रिंग। जो हल्दी है उसको थोड़ा सा गीला कर लें पानी के सहारे, उसमें लिखिए ह्रिंग, और जो कुमकुम है उसको भी थोड़ा सा गीला करके लिखिए दुम। अब इसको सूखने दीजिए। सूखने के बाद भगवान के स्थान पर रखिए, धूप दीप दिखाइए, भगवान से प्रार्थना करें कि प्रभु हमें बरकत दे।
क्योंकि श्रीं ह्रीं दुंग जो माँ लक्ष्मी, माँ दुर्गा और माँ काली का आशीर्वाद लिया हुआ है, तो आपके जीवन की मुश्किलों को कम करेगा और धन स्थान पर रख दें। फिर देखिए घर में कैसे बरकत होती है, कैसे धन खींचता है ये पैसा। तो आप ये प्रयोग जरूर कीजिए। किस दिन करेंगे? किसी भी दिन कर सकते हैं। इस प्रयोग को करने के लिए कहीं कुछ खास नियम नहीं है, आप किसी भी दिन कर लें। हाँ, अगर गुरुवार का दिन हो, शुक्रवार का दिन हो तो सर्वोत्तम, नहीं तो आप किसी भी दिन कर सकते हैं। फिलहाल विदा लेते हैं, धन्यवाद।